हलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटिब चैनल में आए आज के इस वीडियो में महत्पूर प्रश्णों की कड़ी में हम लोग प्राचीर भारतिये चित्रकला से संबनिर कुछ प्रश्णों को देखेंगे और उनके क्या उत्तर है आप देखेंगे और इस कड़ी में हमारा पहला प्रश्ण है भारत में प्राग एतिहासिक आउजार की खोज का स्रे किसे जाता है विकल्प है कारलाइल काकबरन कनिंगम और ब्रासफूट तो इस प्रश्ण का सही उत्र है ब्रासफूट दरसल यहां प्राग एतिहासिक आउजार की बात की गई है ना कि प्रा गए तेहां से चित्र के खोज की बात की जाती तो जागित काकबन और अर्जी बोल्ड कारलाईल के द्वारा चित्र की खोज हुई थी लेकिन यहां यह चित्र ना दे करके यहां आउजार पूछ लिया है और मेजर राबर्ट ब्रासपुट ने 1863 सिजबी में मद्रास के निक अवजार की खोज किये थे आईए हम अगला प्रस्ण देखते हैं प्रस्ण है सबसे प्राचीन गुफाचित्र कहां से मिले हैं विकलफ है पंचमरी मिर्यापुर भीम बेटका और बेलारी इस प्रस्ण का सही उत्तर है भीम बेटका जैसा कि इससे पहले के वीडियों में भीम लोग देखे थे कुछ इसी तरह से प्रस्ण वाई हुँआ है और उसमें भी भीम बेटका उत्तर है कि भीम बेटका एक मातर ऐसास्तल है पूरे प्रागय इत्यहाजी काल का जहां से पुरा पासांकाल मद्ध्य पासांकाल और नौपासांकाल यनि तीनों कालों के बने हुए यहां पर चित्र मिले हैं लेकिन ये मुख्य रूप से अगर देखेंगे तीनों कालों में तो यहां भीमबेट का मुख्य रूप से मध्य पासाण काली का स्थल है और यह से सबसे प्राचीन चित्र मिले हैं आई एगला प्रशन देखते हैं प्रशन है मिजभांडों के बनाने की सुरुवात कब से हुई पहला विकल्प है क्वेटा सभ्यता तामर पासानिक केंद्र नौ पासानिक कला और इसका चौथा विकल्प है हरपा काल इस प्रशन का जो सही उत्तर है वह नौ पासानिक कल है इनि भारत में प्राची इनिकाल में मिद्भांड अर्थाद मिट्टी के बर्तन बनाने की शुरुवात नौ पासानिक कल में ही हो गई थी और पासानकाल के बाद आता है हरपा सब्विता हलांकि हरपा सब्विता में भी मिट्टी के बरतन बने हैं मिद्भांड बने हैं लेकिन यहां अलंकित मिद्भांड बने हैं मिद्भांडों पर बढ़ियां बिधिवत्शित बनाए गए हैं लेकिन पहली बार जो मिद्भान बना है वह नो पास्ता अनकाल में है। आईए अगला कोशन देखते हैं। भारत में पर्थम बैज्यानिक आविस्कार किसे मानते हैं। विकल्प है ताबे के बंगर, कांशे का बनाना, मिद्भानों का बनाना, और चोथा विकल्प है पहिये का बनाना। इस प्रश्न का सही उत्तर है, पहिये का बनाना। असल में पहिया से आदिमानों के जीवन में कई परिवर्तन आते हैं पहिया से उनका जीवन सुगम हो गया पहिया से चैक का आविसकार हुआ जिससे मिद्भान रथात मिट्टी के बरतन बनने शुरू हो गए तो ये पहिये का बनना इसे पहियानिक आविसकार माना जा सकता है और इसलिए इस प्रश्ण का जो सही उत्तर है वो पहिये का बनना है आईए अगला कोशन देखते हैं प्रश्ण है सर्व पर्थम उगाई जाने वाले फसल कौन सी थी तो यहाँ विकल्प में कपास है गेहूं और जव है डाल है चावल है तो इसका सही विकल्प गेहूं और जव है योव सब्द का भी उल्दुक हुआ है योव का ताथ पर जव से लिया गया है आईए अगला प्रस्ण देखते हैं मनुष्ट के स्राचर के रूप में हमें किस जानवर के प्रमार मिले हैं विकल्प है गोरा गाए बकरी और कुट्टा तो यहाँ मनुष्ट के स्राचर के रूप में जो पस हो है वो कुट्टा है और कुट्टे और मानुष्ट के स्राचर के प्रमार मद्ध पास अनकाल से ही मिलने शुरू हो जाते हैं और मानुष्ट ने सबसे पहले कुट्टे को पालना शुरू किया और धीरे-धीरे कई पसुओं को मानों ने पाला लेकिन सबसे पहले मानों के द्वारा पाला जाने वाला पसु कुट्ता था आदमगर के चित्रों की खोज किसने की विकलप है डबलू एंडर्शन, येशिटी गार्डन, मनरवन्यन घोस और हायकेट तो इस प्रस्ण का जो सही उत्तर है वह है मनरवन्यन घोस आदमगर के चित्रों की खोज करने वाले मनरवन्यन घोस थे आई अगरा प्रस्ण देखते हैं भारत में सामाजिक जनजेवन से सम्मंधित चित्र कहां से मिले हैं बिकल्प है आदमगर की पहारियों से भीम बेटका पहारियों से कैमूर पहारियों से और महादेव की पहारियों से यहां देखिएगा सामाजिक जनजेवन की बात की गई है तो एगर यहां सामाजिक जनजेवन से सम्मंधित चित्रों की बात सबसे पहले होगी तो यह है महादेव की पहारियों से यहां पर प्राग एटिहासिक काल में सामाजिक जनजेवन से सम्मंधित चित्र बड़े पैमाने पर मिले हैं आई एगरा प्रसंद देखते हैं मानोदारा प्रियोग किया जाने वाला प्रथम आउजार माना जाता है विकलप है बूम रेंग हल गदा और कुलहारी तो इस प कुलहारी है जो मानों के द्वारा प्रियोग किया जाना वाला प्राग एटिहासिक कालीन हचियार है तो इस प्रश्ण का सही उत्तर कुलहारी है हलाकि सबसे पहले जो आउजार खोजा गया था हुआ है और क्लीवर या इसी को बिद्रणडी भी कहा गया है जो रावट ब्रास फूट ने खोजा था वह एक तांसे आउजार ही था लेकिन अगर वह नहीं है तो यहां कुलहारी को बरीता देंगे आई एगरा प्रसंद देखते हैं चुनार हुआ बीजेगर प्राग एप यहां सिकालीं छेत्र का संबंध है भिकलत है राएगर शेत्र शू पुरिट शेत्र कैमूर शेत्र और बादाशों बसाने जस्णाोर šक की स्मानता से ईकलता है प्रसंद देखते हैं है घू गुफा की समानता ने इसुव जाρά को के कोगल फुफा से की जाती है विकल्फ है मंदसौर, अलनिया, बेल्लारी और पहारगर तो यहाँ इस्पेन की कोगल गुफा से समानता बेल्लारी गुफा से की जाती है जो दच्छिर भारति में इस्थित है आईए एक और प्रसंद देखते हैं भारतिय प्रागयत यहां से चित्रकला पुस्तक के लेखक कौन है विकल्फ है ब्राडरी प्रिगट जगदीश गुपता अमरनाथ दर्थ तो इसका सही उत्तर है दक्तर जगदीश गुपता जो इलाहाबाद मिस्विद्याले से जुड़े हुए थे तो दुस्तों कई लोगों का कमेंट था कि प्रिष्णों की बहुत ज़्यादा ब्याक्ष्याना की जाए प्रिष्ण का सीधे उत्तर बता दिया जाए तो इस बार प्रियास यह किया गय हमारे वीडियो को देखने के लिए आप सब का बहुत बहुत धरने बाल